सो हेई गैस ओकम बैक टो नरोपरतों गाईस आज की इस वीडियो में चिल्डेंडेल स्पेशल जहलन निरोजे क्यों ड्रॉइंग करने बाला हूँ और इस ड्रॉइंग को करने के लिए मैं अपर एफोर साइज की ड्रॉइंग पेज यूज करने बाला हूँ और हां ग्रीड म करना है create for the artist and then इसको install कर लेना है मेरे पहले से डाउनलोड है तो मैं इसको open कर लेता हूँ और यहाँ पर क्लिक करने के बाद है यहाँ पर आप लोग देख सकते हूँ कि यहाँ पर वार्टिकल लिखा हुआ है वार्टिकल मतलब अगर आप लोग इस ड्रॉइंग को size में कर रहा हूँ इसलिए मैं इसको A4 में select किया हूँ और इसके अलाब भी बहुत सरे option भी है आप लोग देख सकते हो जैसे कि A3BA, A2BA, AonBA, A5BA इवन आप लोग कास्टोमाइज भी कर सकते हो तो इस ड्रॉइंग के लिए मैं इसको A4 में select कर रहा हूँ क्योंकि मेरे drawing page A4 size किये और इसको यहाँ पर क्लिक करके open कर लेना है, open करेंड के बाद यहाँ आप लोग आप लोगो को file में click करना है, देन आप लोगो को जिस भी reference photo की उपर grid बढ़ना है, उसको इस तरीके से select कर लेना है, देन reference photo को आपने इस सब से इस तरीके से crop करके adjust करना है, बस crop हो तो automatically grid बन चुकी है, और कुछ चीज make sure करना है कि यह दोनो right click होना चाहिए, और जो भी बाकी option है, उन सब को share करने की कोई जरूरत भी नहीं है, देन आप लोगो को 3 lines पर click करना है, all sales size है पर आप लोगो को 20 mm select करना है, और इसको आप लोगो edit करके 30 mm, 40 mm भी रख सकते हो, और अगर 40 mm रखोगे तो 40 mm ही छोड़ छोड़ के mark करना होगा, और एक चीज़ याद रखना है कि जितना कम रखोगे उतना ही outline accurate बने की chance रहेगी, और क्यूंकि मैं इस drawing को A4 size में कर रहा हूँ, तो 20 mm पारफेक्ट size है, A4 size की हिसाब से, तो इसलिए मैं इसको 20 mm रखा करके sales size 30 mm पर रखना है, आप लोग कोई भी size पर रख सेक तो totally आपकी मर्जी है, बट मेरे ही सबसे A3 size में 30 mm पारफेक्ट size रहेगा, तो 30 mm मतलब drawing page की उपर अप लोग को 3 से मी छोड़ छोड़ के 4 दरफ मार्क करना होगा, तब ही अप लोग को इस तरीके से drawing page की उपर grid lens म खूद भी mobile की उपर try करो, अप लोग को clear हो जाएगी, और अभी मैं grid lens को drawing page की उपर create करूँगा, और एक चीज़ हमेशे याद राखना की grid lens को create करने की time age grade की pencil या फिर उससे कम grade की pencil आप लोग को use करना है, और जितना होसा के low pressure अपलाई करना है, क्यों? क्यों कि grid lens की उपर चारतो अप मार्क करूंगा like 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, ऐसे करके उपर की तरफ मार्क करना है, और यहापर on से में रहाजाएगा, उसको वैसा ही छोड़ देना है, और अभी same चीज़ उसके नीचे भी करना है, और यहापर भी on से में रहाजाएगा, उसको वैसा ही छोड़ दे और अभी उपर और नीचे जो डॉट से उन सब को लाइन्स में एक एक करके मैच करते जाना है ओके ग्री लाइन्स क्रेट हो गई है और अभी आप लोग डीफरेंस फोटो में देखो तो उपर में और लेप साइड में एक दो तीन चार करके मार्क किवा हुए सेम चीज अभी आप लोग को ड्राइंग पेज की उपर भी करना है तो उपर की तरब आप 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 दो से स्टार्ट करना है तो बस ग्री लेंस क्रेट हो गए है और अभी हमें रिफरेंस पोटो के उपर एचीज फाइंड करना है कि कहा से इस ड्राइंग को स्टार्ट करना है तो उपर की तरब आप लोग देख सकतों की 6th नंबर पोजिशन पे और साइड से भी अप लोग देख सकतों 6th नंबर पोजिशन पर यह और इसी चीज़ को हमें अभी ड्राइंग पेज में फाइंड करना है इवेन आप लोग कही से भी drawing को start कर से तो बस वो point आप लोग को इस तरीके से find करना है तो अभी drawing page में उपर की तरफ एक दो तीन चार पाच्छे और नीचे से दो तीन चार पाच्छे So यह से इस drawing को start करना है तो बस इसी तरीके से कौनसी box में आई है कौनसी box में nose यह कौनसी box में lips है आप लोग को find करते जाना है और draw करते जाना है तो बस अभी में drawing को किस तरीके से करणों आप लोग अची तरीके से follow करो और आप लोग भी मेरे साथ try करो Then आप लोग को एक perfect outline result मिल जाएगी So now, enjoy the video with music. We'll see you next time. We'll see you next time. We'll see you next time. We'll see you then. We'll see you next time. We'll see you next time.